Hello दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और यहाँ पर मैं लेकर आपके लिए आ गया हूँ Dream11 का जो है विनिंग फार्मूला। ये विनिंग जो फार्मूला है ये मेरी रॉयल टिप्स, आप जो है इसको यूज करना, आप जो है डेफिनेटली जो है बहुत ही अच्छा जो है पहले से Dream11 खेलोगे। तो चलो हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यार टाइम बिल्कुल ही वेस्ट नहीं करूँगा, तो इसलिए वीडियो को यार स्किप मत करना। और जो है मैं अपनी पांच रॉयल टिप्स आपको जो बता रहा हूँ कि उसको बिल्कुल ही ध्यान से सुन लेना यार, आपके बहुत ही काम की आएगी। तो दोस्तों यहाँ पर पहली जो रॉयल टिप निकल के आती है वो रॉयल टिप है you have to must match info. आपके पास सबसे ज़रूरी है कि मैच के बारे में आपको जो है इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। मैच टी ट्वेंटी का आप जो है वो आप खेल रहे हो Dream11 में, या फिर जो है आप टेस्ट का खेल रहे हो Dream11 में, या फिर जो है टी ट्वेंटी का खेल रहे हो, तो आपको मैच के बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि आप जो है कौन सा मैच खेल रहे हो। उसके बाद आपको जो है प्लेइंग इलेवन पता होनी चाहिए। और ये सारी जो चीज़ें हैं कि आपको कैसे मिलेगी, तो मिल जाएगी वो आपको यूट्यूब पे, ट्विटर पे, या फिर जो है फैंटेसी ऐप पे, बहुत ही ऐसी तरह की हैं तो उन पर आपको मिल जाएगी ये सारी न्यूज़। और आपको Dream11 भी ये चीज़ें बता देता है कि वहाँ पे आपको जो है टी ट्वेंटी है, टेस्ट है, वनडे है, क्या है, तो आपको मैच के बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। हमारी पहली टिप है। अगर हम दूसरी टिप की तरफ बढ़ते हैं, यहाँ पर मैं आपको कह रहा हूँ कि don't take one side player. एक टीम के प्लेयर पर आप कभी भी ज़्यादा फोकस मत करो। कई लोगों को मैंने देखा है यार टीम बनाते टाइम क्या करते हैं कि एक ही टीम से सात सात प्लेयर ले लिए और जो है चार दूसरी टीम के ले लिए। यार ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा सिर्फ पता है कब होगा, टी ट्वेंटी में भी नहीं हो सकता यार कि एक जो साइड के आप जो है सिर्फ चार लो, एक तरफ के सात ले लो। सोचो सातों बल्लेबाज अगर बैटिंग करेंगे तो यार क्या होगा, मतलब ओवर ही नहीं बचेगा। और जो है आप अगर ले रहे हो, जैसे कि आप लोग मान लो किसी भी तरह बना रहे हो टीम सात प्लेयर को, यार मैं जो अपने एक्सपीरियंस से कभी भी एक्सप्लेन करूंगा अगर अगली वीडियो में कि आपको जो है मैं कैसे जो है आपको वनडे में टीम बनानी चाहिए, टेस्ट में कैसे टीम बनानी चाहिए, टी ट्वेंटी में कैसे टीम बनानी चाहिए Dream11 पर, तो मैं अगली वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो वहां पर मैं इस चीज़ को एक्सप्लेन करूंगा कि अगर आप सात प्लेयर को लेते हो और चार को लेते हो तो आपको नुकसान क्या है। लेकिन यहाँ पर मैं अभी छोटी बहुत वीडियो कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि यार एक साइड के प्लेयर पर कभी भी जो है वो एक टीम पर आप फोकस मत करो ज़्यादा। और यहाँ पर एक और मैं चीज़ आपको बता रहा हूँ कि अपने जो है फेवरेट प्लेयर को अवॉइड करो, अपने फेवरेट प्लेयर को अवॉइड करो, तभी जो है आप कुछ अच्छा कर पाओगे, कुछ धमाल कर पाओगे। फेवरेट प्लेयर को लोगे क्या पता वो चले या ना चले। एक साइड की जो है प्लेयर वो आप मत लो, आप जो है दोनों ही टीमों से प्लेयर लो। यहाँ पे चलो मैं आपको थर्ड टिप बताता हूँ और ये बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि मुझे मालूम है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो पेड टीम लेते हैं। यहाँ पर मैं कहूँगा कि आप जो है पेड टीम कभी भी यूज मत करो। पेड टीम लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। आप जो है यूट्यूब पे जाओ, वहाँ पर बहुत सारे जो है क्रिएटर हैं जो कि आपको टीम देते हैं। मैं कहता हूँ किसी एक क्रिएटर पर भी आप डिपेंड मत रहो, दो तीन लोगों की वीडियोस देखा करो, कौन कौन कैसे कैसे टीम दे रहा है। जाहिर सी बात है दो तीन लोग वीडियोस बना रहे हैं तो सब एक तरह की नॉलेज आपको नहीं देंगे, तो कुछ ना कुछ अलग आपको ज़रूर बताएंगे, अलग टाइप की टीम बताएंगे। हो सकता है कि कोई किसी का ज़्यादा एक्सपीरियंस हो, किसी का थोड़ा कम हो, किसी को मैच के बारे में बहुत ज़्यादा पता हो आपको। मतलब वहाँ पे दो तीन लोगों से आप जो है वहाँ पे टीम देखोगे, वो लोग कुछ बोल के बताएंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो दो तीन लोगों के जो है वीडियोस देखा करो, कभी भी एक लोगों पे डिपेंड मत रहो। उसके बाद में बता रहा हूँ कि आप जो है पेड टीम लेने से बढ़िया है कि आप जो है फैंटेसी ऐप को डाउनलोड कर लो, वहाँ से आपको जो है टीम्स जो मिल जाती हैं उन पर जो है जो और भी वेबसाइट्स वगैरह हैं तो वहाँ पर जो है वहाँ भी टीम बताई जाती है, यार उनका यूज करो, बट पेड टीम जो है वो मत लो। अब क्यों ना लो वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ कि क्यों ना लो। देखो पहली बात, पेड टीम जो मिलती है वो सिर्फ आपको ही नहीं मिलती, वो जाहिर सी बात है कि जो बंदा आपको पेड टीम देता होगा वो दूसरे किसी को भी देता होगा, ठीक है। तो ऐसे में यार सारे लोग विन करेंगे, सारे लोग विन नहीं करेंगे, सारे लोग यहाँ पे लॉस हो जाएंगे भाई, क्योंकि सबकी टीम बिल्कुल एक जैसी होगी। सामने वाला वही बंदा जो है वो विन करेगा जिसने आपसे जो है डिफरेंट टीम लगाई है, यानी कि पेड टीम नहीं ली है। तो यहाँ पर चलो मैं बताता हूँ, हो सकता है कि आप भी विन कर जाओ यार, क्या पता आपकी पेड टीम भी अच्छी हो, बट यहाँ पे विन नहीं करने वाले। यहाँ पे मैं एक अपनी चौथी जो है वो रॉयल टिप आपको बताता हूँ कि आपको जो है ये बहुत ही ध्यान रखना है कि आपको जो है ग्राउंड के बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। वहाँ पे क्या बारिश हुई है, क्या वहाँ पे ग्राउंड में जो है घास है या नहीं है, तो ये सारी चीज़ें भी आपको जो है वहाँ पे मालूम होनी चाहिए। आप जो है फुली प्लेयर पे डिपेंड नहीं हो सकते हो। रोहित शर्मा, शिखर धवन यार अच्छा खेलते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हर ग्राउंड पे वो लोग अच्छा खेल जाएं। आपने देखा होगा अदर कंट्री में जाते टाइम भी जो है उन लोग को क्या बोलूँ हालात जो है वो पतली हो जाती है। तो यहाँ पर यही कहूँगा कि आप लोग जो है अपने फेवरेट प्लेयर को जो है वो अवॉइड करो। आपका फेवरेट प्लेयर हो सकता है कि रोहित शर्मा, शिखर धवन, महेंद्र सिंह धोनी हो, विराट कोहली हो, बट वहाँ पे यार हर जगह नहीं चलता। तो आप इस चीज़ को बहुत ही देखना और समझना कि वो कहाँ पे हो रहा है, कौन सा मैच और किस ग्राउंड पे हो रहा है। और उसके बाद जो है आपको एक चीज़ और भी रिमाइंड ये रखनी है कि सीरीज़ क्या स्टार्ट हो रही है या सीरीज़ लास्ट हो रही है। सीरीज़ में किसी कैसे हम जो है टीम बनाए, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा, आप कमेंट करना। और एक चीज़ आपको मैं और भी अब रॉयल टिप देने वाला हूँ कि ये जो है सबसे अच्छी रॉयल टिप है। और जो है मैं आपको ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप जो है अपना पैसा एक ही मैच पे और एक ही लीग के अंदर मत डालो। सपोज that आपके पास अगर पाँच सौ रुपये हैं तो आप जो है पाँचों को सौ सौ रुपये करके पांच टीम लगाओ। ये नहीं कि भैया एक टीम ही डाल दिया और जो है आपने पाँच सौ वहाँ पे फूंक दिए।
आपका आपने सोचा आया तो आया, गया तो गया, डेफिनेटली जाएगा, आएगा नहीं भाई मेरे, लिख के ले लो, जाएगा आएगा नहीं। हाँ, अगर आप पाँच लगाते हो ना तो मैं आपको बोलता हूँ कि आपकी जो है तीन टीम विनिंग करेगी। पाँच आप लगाते हो, तीन टीम पक्का विनिंग करेगी यार, लिख के ले लो, ठीक है। और उसके बाद आपको बता रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर मैं बता दूँ आपको कि आप जो है छोटे छोटे जो है स्मॉल लीग खेलो, वहाँ से पता है क्या है, अच्छी प्रॉफिट होती है, बहुत ही अच्छी प्रॉफिट होती है। वहाँ पर क्या होता है कि बहुत जो लोग पैसे वाले हैं वो काफ़ी रिस्क लेते हैं, और रिस्क जब लेते हैं ना तो ऐसे में वो लोग ख़त्म हो जाते हैं और आप जो है वो विन करते हो। तो दोस्तों ये बहुत ही छोटी मैंने वीडियो बताई, यहाँ पर आपको जो है मैंने बताया कि आपको जो है पहली टिप में कि आपके पास मैच की इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। दूसरी जो मेरी टिप थी वो है कि आप जो है एक साइड के प्लेयर मत लो, दोनों ही टीम से प्लेयर लो। तीसरी यहाँ पर मैंने जो आपको रॉयल टिप बताई Dream11 के लिए वो है कि आप जो है पेड टीम का यूज मत करो। चौथी जो रॉयल टिप थी वो है कि आपको जो है ग्राउंड के बारे में आपको मालूम होना चाहिए, सीरीज के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। पांचवी टिप की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर मैं यही कहूँगा कि आप जो है Dream11 पे अपना ज़्यादा पैसा वेस्ट मत करो, कम पैसे पैसे आपके पास जितने भी हों उसमें थोड़े थोड़े करके लगाओ, ये नहीं कि एक ही बार जो है सारा पैसा लगा दो। तो दोस्तों ये मेरी एक छोटी सी वीडियो थी, आपको समझाने का मैंने ट्राई किया। मेरी अगर पिछली वीडियोस आपने नहीं देखी हैं तो वो वीडियोस देख लेना, वो भी दो वीडियोस हैं, बहुत ही काम की हैं, दोनों ही मैंने बनाई हैं, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो है आपको बताई हैं। और आगे की वीडियोस में मैं ये बताऊंगा कि आप टी ट्वेंटी के लिए कैसे टीम बनाएं, वनडे के लिए कैसे टीम बनाएं और जो है टेस्ट क्रिकेट के लिए कैसे टीम बनाएं Dream11 में। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो यार वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। तो चलो मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।